नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने युट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कुछ ऐसी दवाइयों के बारे में जो हमारे घर पर First Aid Box में यानी कि प्रथम उपचार पेटी में होना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए देखते हैं उन्हीं दवाइयों के बारे में, उनके उपयोग के बारे में और उनके डोज के बारे में कि कौन सी दवा किस बीमारी में कितनी मात्रा में देनी चाहिए। सो video को बिना स्किप किए एंड तक देखें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपको मेडिसिन एंड हेल्थ रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, घर पर First Aid Kit बनाने के लिए सबसे पहले आपके पास इस तरह का एक बॉक्स होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास नहीं है तो आप ये मार्केट से पचास साठ रुपये में आसानी से खरीद सकते हो। तो चलिए अब देखते हैं कि इस बॉक्स में आपको कौन-कौन सी दवाइयाँ रखनी हैं। तो सबसे पहली दवाई है जो आपको इस किट में रखनी है, उसका नाम है पैरासीटामोल। तो दोस्तों, इस दवा का उपयोग बुखार में किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा बुखार हो तो उसे पैरासीटामोल की एक टैबलेट दी जाती है खाना खाने के बाद। दोस्तों, एक टैबलेट देने के बाद भी छः घंटे के अंदर यदि उस व्यक्ति की बुखार कम नहीं होती तो आप उसे पैरासीटामोल की और एक टैबलेट दे सकते हो। दोस्तों, इसके डोज की बात की जाए तो इस 500 मिलीग्राम टैबलेट को आप हर छः घंटे के इंटरवल में दे सकते हो। तो दोस्तों, ये तो हो गई बुखार की दवा के बारे में जानकारी। अब बात करते हैं उन पेनकिलर्स दवाइयों के बारे में जो इस किट में होनी बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, पेनकिलर्स मतलब ऐसी दवाइयाँ जो हर दर्द को कम कर देती है। जब कभी आपको कमर दर्द, सर दर्द, पीठ में दर्द, जोड़ों में दर्द या फिर बॉडी एक यानी कि पूरे शरीर में कहीं पर भी दर्द हो रहा है या फिर चोट लगने के कारण आपको दर्द हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन में ये पेनकिलर्स दवाई ली जाती है। आपको दर्द को कम करने के लिए, दर्द से राहत पाने के लिए ये दवा काफ़ी मदद करती है। तो दोस्तों, इसमें अलग-अलग प्रकार के पेनकिलर्स होते हैं, जैसे कि diclofenac plus paracetamol, aceclofenac plus paracetamol. तो दोस्तों, इनमें डाइक्लोफिनेक, एसिक्लोफिनेक ये आपके दर्द को कम कर देगी और इनमें प्लस में जो पैरासीटामोल मिलाया गया है एक एंटीबायोटिक यानी कि बुखार को कम करने के साथ-साथ दर्द को भी कम करने की शक्ति रखता है। इसलिए पेनकिलर्स दवाइयों के साथ-साथ हमेशा आपको पैरासीटामोल देखने को मिलेगा, ताकि आपके दर्द जल्दी कम हो और दर्द के साथ यदि थोड़ी बहुत बुखार है तो वो भी कम हो जाए। तो दोस्तों, इनमें से आप कोई भी दवा आपके First Aid Kit में रख सकते हो, या तो आप डाइक्लोफिनेक रखो या फिर एसिक्लोफिनेक, दोनों एकदम सेफ हैं। ध्यान रहे दोस्तों, जिन लोगों को हार्ट से संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो वे इस दवा का उपयोग ना करें, क्योंकि इसमें उनके, उनको दिल का दौरा पड़ने का बहुत खतरा हो सकता है।
तो ऐसे लोगों को जिनको हार्ट से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है, उन लोगों को दर्द को कम करने के लिए एस्पिरिन ये टैबलेट दी जा सकती है। एस्पिरिन ये भी एक प्रकार की पेन किलर दवाई है जो दर्द को कम कर देती है। जिन पेशेंट को हार्ट से रिलेटेड कोई समस्या नहीं है, वो आसानी से डाइक्लोफिनाक, एसिक्लोफिनाक ये पेन किलर ले सकते हैं। दोस्तों, जब आपके शरीर में कहीं पर भी दर्द हो रहा है तो आप इस टैबलेट को, एक टैबलेट को आप खाना खाने के बाद ले सकते हैं। फिर भी दर्द कम नहीं हो रहा है तो आप छः घंटे के बाद दूसरी एक टैबलेट ले सकते हो। तो चलिए दोस्तों, आप देखते हैं नेक्स्ट दवाई के बारे में जो आप आपके इस First Aid Box में रख सकते हो। दोस्तों, ये दवा तब यूज़ की जाती है जब आपके स्टमक में पेन हो रहा है, फिर चाहे वो पेट में ऐंठन होने के कारण हो रहा हो या फिर आ, महिलाओं में मासिक धर्म के वक्त होने वाला पेन हो, दर्द हो, तो ऐसे कंडीशन में ये मेफेनामिक एसिड प्लस डाइसाइक्लोमाइन ये कॉम्बिनेशन वाली दवा आप ले सकते हो, जो मेफ्टाल स्पास इस पॉपुलर ब्रांड नेम से मार्केट में आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों, अब बात करते हैं अगली दवा के बारे में जो आपके First Aid Box में होनी बहुत ज़रूरी है, वो है डाइजिन सिरप। दोस्तों, जब कभी किसी के पेट में जलन होती है, एसिडिटी होती है, तो तब ये सिरप आप ले सकते हो। अगर एसिडिटी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है तो आप इसे दिन में दो बार ले सकते हो। उसके बाद अगली दवा के बारे में बात करेंगे जो आपके किट में आप रख सकते हैं, और इस दवा का उपयोग तब किया जाता है जब किसी को नोजिया या फिर वोमिटिंग होती है। दोस्तों, नोजिया मतलब ऐसी कंडीशन जिसमें उल्टी हो रही है ऐसा फील होता है परंतु उल्टी नहीं होती। तो ऐसे समय पर जब उल्टी हो रही है या फिर उल्टी होगी ऐसा फील हो रहा है तो तब आप ओडानसिट्रॉन या फिर डोमपेरिडोन, इन दोनों में से कौन सी भी एक टैबलेट ले सकते हैं। दोस्तों, ये दवा आप दिन में ज़्यादा से ज़्यादा तीन बार ले सकते हो। खाना खाने के बाद लो या फिर पहले, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप कभी भी इसे ले सकते हो। दोस्तों, अब बात करते हैं अगली दवा के बारे में जो आप अपने किट में रख सकते हो, वह है रानिटिडाइन और पेंटाप्रोजोल। तो दोस्तों, ये दवाइयाँ तब ली जाती है जब किसी को गैस की प्रॉब्लम हो जाती है। तो गैस से छुटकारा पाने के लिए आप इन दोनों में से कौन सी भी एक टैबलेट ले सकते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, ये गैस की दवा हमेशा खाना खाने से पहले ली जाती है। दोस्तों, बहुत सारे लोगों, लोग जो है इस बात को गलत तरीके से समझते हैं और इस दवा को लेने के बाद तुरंत खाना खाने बैठ जाते हैं। तो दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी ना करें। ये दवा खाने के बाद एक डेढ़ घंटे बाद आप खाना खाएं, क्योंकि दवा खाते वक्त और खाने के बाद आपका पेट बिल्कुल खाली होना ज़रूरी है। तो दोस्तों, इस दवा के डोज की बात की जाए तो इसमें रानिटिडाइन डेढ़ सौ मिलीग्राम की टैबलेट आप दिन में दो बार ले सकते हो या फिर पैंटोप्राजोल 40 मिलीग्राम के दिन में एक बार टैबलेट ले सकते हो। आप दोनों में से कौन सी भी एक दवा आपके किट में रख लो।
उसके बाद अगली दवा है सिट्रिजिन। तो दोस्तों ये दवा हमारे First Aid Kit में होनी बहुत ज़रूरी है। ये दवा तब यूज़ की जाती है जब किसी को बहुत ही ज़्यादा सर्दी ज़ुकाम हो जाती है, फिर चाहे वो मौसम बदलने के कारण हो, एलर्जी के कारण हो या फिर कोई और रीज़न के कारण हो, तो तब ऐसे कंडीशन में ये सिट्रिजिन ली जाती है। डोज की बात की जाए तो ये 5 मिलीग्राम की टैबलेट आप दिन में दो बार ले सकते हो। उसके बाद अगली दवा है जो आपके First Aidbox में होनी बहुत ज़रूरी है, वह है सिल्वर सल्फाडायजिन क्रीम। तो दोस्तों ये क्रीम तब लगाई जाती है जब किसी की त्वचा जल गई हो, फिर चाहे वो खाना बनाते वक्त जल गई हो या फिर गर्म पानी या फिर गर्म चाय गिरने के कारण जल गई हो, तो ऐसे टाइम पे इस क्रीम को लगाया जाता है। तो ये क्रीम भी आपके किट में होनी बहुत ज़रूरी है। उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो आपके First Aidbox में होनी चाहिए वो है आयोडीन सॉल्यूशन। दोस्तों ये एक एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन है जो आपके किट में होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों इस सॉल्यूशन को तब लगाया जाता है जब घर में बच्चों को या फिर किसी को भी छोटी-मोटी वाउंड्स या फिर ज़ख्म हो जाती है, खरोच हो आ जाती है, वो तो वहाँ से अगर ब्लीडिंग हो रही है तो ऐसे कंडीशन में वहाँ पर बैक्टीरियल ग्रोथ ना हो, इसलिए ये सॉल्यूशन वहाँ पर लगाया जाता है, क्योंकि ये एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन होता है, वहाँ पर इन्फेक्शन की ग्रोथ नहीं होती और इसे हमेशा एक्सटर्नली ही लगाया जाता है, स्किन पर, शरीर के बाहरी हिस्सों में इसे लगाया जाता है ताकि आपकी जख्म जल्दी भरे, वहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन ना हो। सो, इस आयोडीन सॉल्यूशन को भी आपको First Aidbox में रखना चाहिए। तो दोस्तों लास्ट चीज़ जो आपके, आपको आपके किट में रखनी है वह है कॉटन पैड। दोस्तों जब कभी आपके परिवार में किसी को भी छोटी-मोटी चोट लगती है तो ऐसे टाइम पे वाउंड्स को कवर करने के लिए मेडिकल कॉटन पैड आपके किट में होना बहुत ज़रूरी है। साथ में आप इसके एक सीजर यानी कि कैंची भी रख सकते हो कॉटन को इमरजेंसी में कट करने के लिए। तो चलिए दोस्तों आज हमने आपको जिन भी दवाइयों के बारे में बताया है वह सभी दवाइयाँ आप अपने First Aidbox में यानी कि आपके उप-, पहि-, प्रा-, प्राथमिक उप-, उपचार पेटी में रख सकते हो। ये सभी दवाइयाँ आपको आपके नज़दीकी किसी भी मेडिकल शॉप पर आसानी से मिल जाएगी। एक बात ध्यान रहे दोस्तों, इन सभी दवाइयों को सिर्फ इमरजेंसी में यूज़ करें, जब रात के टाइम पे या फिर आपको डॉक्टर के पास जाना पॉसिबल ही नहीं है तो तब आप ये दवाइयाँ एक दो बार यूज़ कर सकते हो। इन दवाइयों का इस्तेमाल आप रेगुलर बेस पर ना करें, इन्हें हमेशा डॉक्टर की सलाह पर ही लें। यदि आपको रेगुलर बेस पर इसका यूज़ करना है तो सेल्फ मेडिकेशन अवॉइड करें। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ वीडियो की जानकारी हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा और ऐसे ही medicine and health related videos के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।